जैश्री राध है पुझेश्री सद्गुर्दे भगवान के चर्णों में प्रनाम आज पुझेश्री भाई जी कहते हैं भगवान के नाम का जब भगवान पर विश्वास रखकर करना चाहिए और उनकी किरपा पर भरोसा करके अपने को सर्वतो भाव से उनहीं पर छोड़ देना चाहिए ऐसा ना हो सके तो भी नाम जब करना चाहिए जैसा भाव हो उसी से कल्यान होगा आंशिक किरपा के दर्शन होंगे और सांसारिक वासनाई किसी अंश में पूर्ण होंगी परन्तु इसमें घाटा यही रह जाएगा कि शिग्र ही भगवत प्रेम की प्राप्ति नहीं होगी भगवान को याद रखने का उपदेश घंटे दो घंटे या अधिक नियमित काल के लिए नाम जब की आग्या इतनी संख्या पूरी करने पर सिध्धी हो जाएगी इस लोब से संख्या युक्त जब या संख्या की गणना से जब हो जाता है अथ्वा भूल रह जाना संभव है इसलिए संख्या की अवधी बांद कर जब करना चाहिए यह आदेश तो उन आरंभिक सादकों के लिए है जो भगवान के प्रेमी नहीं है नय करने की अपिक्षा ऐसा करना बहुत उत्तम है प्रेमी जनों को तो अपने प्रेमासपत का नाम इतना प्यारा होता है कि स्वैम तो वे उसे कभी भूल ही नहीं सकते दूसरे को कभी भूले भटके उच्चारन करते सुन लेते हैं तो उसकी चर्ण धूली लेने के लिए दोड़ पड़ते हैं श्री भगवान के नाम का जब जैसे बने वैसे ही करते रहिए करते करते नाम के प्रताप से विश्वास बढ़ेगा ना घवराईये ना हार मानिये मैं तो एक श्री भगवन नाम को जानता हूँ उसका पूरा महत्व तो नहीं जानता परन्तु विश्वास है कि भगवन नाम से सब कुछ हो सकता है और आपको भी उसी का आश्रे लेने की नम्र सलाह देता हूँ उपदेश देने का तो मैं अधिकारी नहीं हूँ सलाह के तोर पर यही कह सकता हूँ कि आलस से असयम और अविश्वास का त्याग करके श्री भगवान का नाम जब करना चाहिए तथा नाम जब करते हुए ही भगवत सेवा के भाव से करतव्य कर्म करने के आदट डालनी चाहिए सीधे सीधे तीन काम है पहला भगवान का नाम जब दूसरा बाहरी पापों का बिलकुल त्याग और तीसरा भगवान की दया पर विश्वास इन से सारी बातें अपने आप ठीक हो जाएंगी इन में भी तीनों न हो तो दो करें नहीं तो कम से कम एक भगवन नाम का जब इसमर्ण निरंतर करते रहने की कोशिश करनी चाहिए कल्यूग में केवल क्रिया सितारने वाला महान फल देने वाला भगवन नाम ही है और सारे साधनों में भाव की आवशक्ता है नाम भाव से कुभाव से कैसे भी लिया जाए कल्यान कारी ही है अवश्य ही भाव का तिरसकार नहीं करना चाहिए प्रत्ते क्रिया में जहां तक हो उंचे से उंचे भाव में पूरी विधी तथा बाहरी क्रिया तीनों का ख्याल रखकर तीनों ही करते रहना चाहिए हारे को हरी नाम श्री भगवान का नाम जब करते रही और कम से कम यह द्रड चेश्टा रखिए जिसमें वानी और शरीर से कोई पाप न हो मानसिक पापों से बचने की यथा साध्य कोशिश कीजिए नाम का अश्रे होगा तो पाप अपने आप ही नश्ट हो जाएंगे एक उपाई बहुत उत्तम है प्रतिग्या कर लीजिए प्रतिछन लगातार नाम जब की नाम जब कातार यदी जागर तवस्था में कभी नहीं तूटेगा तो निश्चे ही सब पाप मर जाएंगे यह महात्माओं का अनुभूत सरल प्रियोग है जैश्री राधे जैश्री राधे पुझेश्री सद्गुर्दे भगवान के चर्णों में प्रनाम आज पुझेश्री भाईजी कहते हैं